नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल for infinity पर। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं Corona Tikakarn abhiyan पर बेहतर निबंध। चलिए दोस्तों, तो हम इसे चालू करते हैं। कोरोना एक वायरल बीमारी है जो पूरी दुनिया में फैली हुई है। इससे अनंत लोग मर चुके हैं। चूँकि चूँकि यह कभी खत्म नहीं होने वाली संक्रामक बीमारी है, इसलिए इससे मुक्ति के लिए टीकाकरण ही एकमात्र कामयाब रास्ता बचा है। पूरी दुनिया में टीकाकरण पूरी तेजी से अभियान की तरह चलाया जा रहा है। विश्व के अन्य देशों की तरह भारत में भी यह अभियान चल रहा है। कोरोना मुक्ति वैक्सीन लगा लेने पर, यानी टीकाकरण लगा लेने पर इतनी बात तो तय है कि इस रोग से मृत्यु नहीं होगी। बांसघाट यानी कि शमशान पर मृतकों की भीड़ नहीं लगेगी, कब्रगाहों की कमी नहीं होगी। विदेशों के शिक्षित लोग टीका उपलब्ध होते ही टीका लगवा रहे हैं। टीकाकरण के बाद लॉकडाउन लगाने की आवश्यकता नहीं होगी। सड़कें विधवा की तरह सूनी नहीं नजर आएगी। दुनिया को आर्थिक नुकसान नहीं झेलना पड़ेगा। दुनिया की तरह भारत भी अपने पैरों पर पुनः खड़ा होकर आत्मनिर्भर भारत हो जाएगा। भारत आज लगभग 80 देशों को निःशुल्क एवं कुछ सशुल्क टीका उपलब्ध करवा रहा है। दोस्तों, अब चीन पर किसी भी देश का विश्वास नहीं रहा। वह तो विस्तारवादी एवं लुटेरा देश है। उसने अशिक्षितों की तरह व्यवहार कर कोरोना फैलाया है। क्योंकि दोस्तों, यह जो कोरोना वायरस बीमारी है, दोस्तों यह बीमारी चीन के वुहान शहर से 2019 में, दिसंबर 2019 में फैला था दोस्तों। तो इसलिए चीन को इस तरह से हम कुछ बोल रहे हैं। चलिए, अभी भी भारत, अभी भी भारतवर्ष से कोरोना पूर्णतः खत्म नहीं हुआ है। 100 से 200 के बीच प्रतिदिन कोरोनाग्रस्त लोगों की मृत्यु हो रही है।
बड़े बड़े महानगर इससे आक्रांत हो रहे हैं। अपार्टमेंट में रहने वाले लोग लिफ्ट छूने से आक्रांत हो रहे हैं। घनी बस्तियों के घनी बस्तियों के कुछ कुछ लोग कुछ कुछ लोग अभी भी प्रतिदिन मर रहे हैं। बाजार खुल गए हैं, बाजारों की भीड़ बढ़ गई है। कोरोना अपने पैर फैला रहे हैं। लोग मास्क यानी कि मुंह पर की पट्टी नहीं लगा रहे हैं। सामाजिक दूरी का निर्वाह नहीं हो रहा है। शादी विवाह और जन्मदिन मनाने के कारण भीड़ लगनी शुरू हो गई है। चुनाव प्रचारों में भीड़ लाखों लोगों की लग रही है। सब्जी मंडियों में भीड़ कम होने का नाम नहीं लेती। क्या दोस्तों, यह हमारा अधिकार नहीं है या हमारा दायित्व नहीं है दोस्तों कि हमें बीमारी में सरकार का साथ देना चाहिए और भीड़ भाड़ से बचना चाहिए। आगे देखते हैं। अब इस संक्रामक वायरल बीमारी को रोकने के लिए क्या करना होगा? दोस्तों यहाँ पे प्रश्न उठता है, आप ध्यान दीजिएगा। Corona Tikakarn abhiyan तेजी से चलाने की आवश्यकता है। मास्क सभी लोगों को लगाना होगा, साबुन से हाथ सभी को धोना होगा। दोस्तों जो अभी भी 10 से और 18 वर्ष यानी 18 वर्ष के उम्र के जो बच्चे बालक यानी कि एडोलसेंस एज के जो बालक बचे हुए हैं या जो बच्चों जो बच्चे बचे हुए हैं, उसे अच्छी तरह से उसे भी टीकाकरण लगवाना होगा। क्योंकि दोस्तों विदेशों में जैसे अमेरिका वगैरह में क्या है दोस्तों कि वहाँ पे 10 से 18 साल के बीच के जो भी बच्चे हैं उन्हें भी टीकाकरण लगानी शुरू हो गई है। तो दोस्तों हमारे देश में भी 10 से 18 वर्ष की उम्र के बच्चों को जल्द से जल्द टीका लगाना चालू करना। सैनिटाइजर का अधिकतम इस्तेमाल करना होगा और इसका बिक्री भी बढ़ानी होगी। सामाजिक दूरी के नियमों का पालन करना होगा। कोरोना की गर्दन पूर्णतः दबा देनी होगी। टीकाकरण दो बार लगवाना होता है, एक बार एवं दूसरी बार 28 या चौरासी दिनों के बाद। सभी देशवासियों को इस टीकाकरण अभियान को सफल बनाना होगा, इससे सभी की जीवन रक्षा हो सकेगी। दो गज की दूरी मास्क है जरूरी। दोस्तों दो गज की दूरी मास्क है जरूरी, इस नियम का पालन हम सभी को करना होगा, क्योंकि दोस्तों दो गज की दूरी और मास्क है जरूरी, इसी के तहत दोस्त हम लोग क्या करेंगे, अपने साथ साथ अपने परिवार और अपने दोस्तों का भी सही सलामत रख पाएंगे। चलिए दोस्तों यहीं पे समाप्त करते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने चैनल for infinity को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।